Hey guys, welcome to All-Round Learning. So last video में हमने मिश्रण यानी mixture के बारे में जाना था और हमने Alligation मेथड से mixture के क्वेश्चन सॉल्व करना जाने थे। आज की वीडियो अगेन हमारी mixture से ही होने वाली है, जिसमें हम कुछ और इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे। So without any further delay let's move toward our today's topic, that is mixture and alligation most important questions part two. So पहला प्रश्न है, एक दुकानदार के पास अठासठ किलोग्राम चावल हैं, जिसमें से कुछ वह 25 परसेंट लाभ पर तथा कुछ को 8 परसेंट लाभ पर बेच देता है और अंत में वह पाता है कि उसे 16 परसेंट लाभ हुआ। उसने 8 परसेंट लाभ पर कुल कितने चावल बेचे? तो क्वेश्चन को सॉल्व करने से पहले इसको समझ लेते हैं। एक दुकानदार है जिसके पास अठासठ किलोग्राम चावल हैं। इसमें से वह क्या करता है, कुछ चावल 25 परसेंट लाभ पर बेचता है और कुछ चावल 8 परसेंट लाभ पर बेच देता है। अब वो जब लास्ट में कैलकुलेट करता है तो उसको कुल 16 परसेंट का लाभ हुआ था। ठीक है, अब हमसे प्रश्न में ये पूछा गया है कि उसने 8 परसेंट लाभ पर कुल कितने चावल बेचे। सो अभी हम परसेंटेज को भूल जाते हैं और ऐसा एज्यूम करते हैं जैसे कि हमारे पास दो प्रकार के चावल हैं, एक पच्चीस रुपये पर किलोग्राम वाला है और एक आठ रुपये पर किलोग्राम वाला है, जिसको मिक्स किया जाता है और उसे सोलह रुपये पर किलोग्राम में बेचा जाता है। यानी पच्चीस रुपये और आठ रुपये दो प्रकार के चावल हमने मिलाए और उसको हमने सोलह रुपये में बेच दिया। ठीक है, अब हम इसको सॉल्व करना आगे जानते हैं। तो कैसे सॉल्व होगा, तो हम क्या करेंगे, सब्ट्रैक्ट कर लेंगे, आ, बड़े नंबर से छोटे वाला नंबर सब्ट्रैक्ट कर लेंगे तो हमारे पास क्या आ जाएगा, हमारे पास आ जाएगा एट और नाइन। ठीक है, यानी हम क्या बोल सकते हैं, दोनों प्रकार के लाभों के बीच का अनुपात कितना हो जाएगा, तो ये हो जाएगा आठ अनुपात नौ। अब हमसे प्रश्न में क्या पूछा गया है, हमसे पूछा गया है आठ परसेंट लाभ पर बेचे गए चावल। तो आठ परसेंट पर हमने कितने चावल बेचे, तो हमने बेचे कुल नाइन एक्स। ठीक है, आठ अनुपात नौ को हम क्या बोल सकते हैं, एट एक्स और नाइन एक्स। ठीक है, यानी हम सिंपल क्या कर सकते हैं, हम जिसका हमें रेशो निकालना है उसको हम न्यूमिनेटर में लिख लेंगे और टोटल सम हम डिनोमिनेटर में लिख लेंगे, यानी nine upon eight plus nine यानी सेवनटीन, और हम निकाल किससे रहे हैं, सिक्सटी एट से। ठीक है, तो इसको अगर हम सॉल्व करते हैं तो हमारे पास आ जाएगा थर्टी सिक्स किलोग्राम्स। ठीक है, तो हमने कुल थर्टी सिक्स किलोग्राम जो चावल हैं वो आठ परसेंट लाभ पर बेचे। और इसके अलावा हम बोल सकते हैं कि हमने थर्टी टू जो किलोग्राम चावल हैं वो पच्चीस परसेंट लाभ पर बेचे और जिसको दोनों को कुल बेचने पे हमें जो लास्ट में है वो सोलह परसेंट का लाभ हुआ। तो ये हमारा आंसर हो जाएगा। सो बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर।
सेकंड क्वेश्चन है, एक चीनी विलयन में 18% चीनी है तथा अन्य चीनी विलयन में 6% चीनी है। दूसरे प्रकार के कितने लीटर विलयन को पहले प्रकार के 20 लीटर विलयन में मिलाया जाए कि प्राप्त मिश्रण में 12% चीनी हो। तो देखिए प्रश्न को पहले समझ लेते हैं। प्रश्न में बोला गया है दो प्रकार के हमारे पास चीनी के विलयन हैं, एक में हमारे पास 18% चीनी है और दूसरे में हमारे पास 6% चीनी है। अभी जो अमाउंट है 20 लीटर, इसको अभी फोकस नहीं करते हैं। हमें ये बोला गया है इन दोनों को मिला के हमें 12% जो चीनी वाला विलयन है उसको बनाना है। ठीक है, तो बहुत ही आसान है। हमारे पास दो प्रकार के चीनी विलयन है, एक 18 और दूसरा 6। इसको मिला के हमें कितना मिलाना है, 12 वाला जो है वो अमाउंट बनाना है। ठीक है, इसको सॉल्व करते हैं तो हमारे पास कितना आ जाएगा, तो हमारे पास आ जाएगा सिक्स एंड सिक्स। ठीक है, eighteen minus twelve six and twelve minus six six, यानी हम क्या बोल सकते हैं, मिश्रण में दोनों प्रकार के विलयनों का अनुपात होना चाहिए छः अनुपात छः, यानी हम बोल सकते हैं एक अनुपात एक, यानी दोनों की बराबर मात्रा। अब देखिए प्रश्न में हमसे क्या पूछा गया है, हमसे पूछा गया है पहले प्रकार के विलयन के 20 लीटर में दूसरे प्रकार के विलयन की कितनी मात्रा मिलाई जाए कि जो मिश्रण है वो 12% चीनी का हो। तो देखिए रेशो के हिसाब से हमें क्या करना पड़ेगा, हमें दोनों के जो अमाउंट है वो इक्वल लेने पड़ेंगे। यानी यदि हम पहले प्रकार के विलयन का 20 लीटर्स लेते हैं तो हमें दूसरे का भी 20 लीटर्स ही लेना पड़ेगा, तभी हमारा रेशो है वो जो 12% चीनी का मिश्रण है वो बनेगा। यानी हमारा जो आंसर है वो कितना आ जाएगा, वो आ जाएगा 20 लीटर। सो ये क्वेश्चन mixture में आता है, लेकिन इसको हम रेशो एंड प्रोपोर्शन के पैटर्न के जैसे सॉल्व करने वाले हैं। क्वेश्चन है 200 ग्राम की एक मिश्र धातु में जस्ता और तांबा पाँच अनुपात तीन के अनुपात में है, इसमें कितना तांबा और मिलाया जाए कि अनुपात तीन अनुपात पाँच हो जाए। तो देखिए प्रश्न बहुत ही सिंपल सा है। हमारे पास एक मिश्र धातु है 200 ग्राम की, जिसमें जस्ता और तांबा का जो रेशो है वो पाँच अनुपात तीन है। अब हमसे ये सिंपली पूछा गया है कि इसमें और कितना तांबा मिलाया जाए कि जो रेशो है वो पाँच अनुपात तीन से तीन अनुपात पाँच बन जाए। तो चलिए इसको सॉल्व कर लेते हैं। हमारे पास जो रेशो है वो कितना दिया गया है, वो है पाँच रेशो तीन, यानी पाँच और तीन, इसको हम मान लेते हैं इक्वेशन वन। ठीक है, और हमें चाहिए कितना, हमें चाहिए तीन अनुपात पाँच, यानी तीन और पाँच, इसको हम इक्वेशन टू मान लेते हैं। अब देखिए प्रश्न में क्या बोला गया है कि इसमें और कितना तांबा मिलाया जाए कि जो रेशो है वो तीन अनुपात पाँच हो जाए। तो इसमें से सिंपल जो हम चीज़ निकाल सकते हैं वो ये है कि जो जस्ता है वो इक्वल रहेगा। ठीक है, सिर्फ तांबे की मात्रा बढ़ाने से ही जो रेशो है वो चेंज होने वाला है। तो मतलब क्या है, तो दोनों इक्वेशंस में जो रेशो है जस्ते वाला वो इक्वल रहना चाहिए, यानी जो पाँच और तीन है इसको हमें इक्वल बनाना है। और ये दोनों इक्वल कहाँ बनते हैं, ये बनते हैं पंद्रह पे इक्वल। यानी हम क्या करेंगे, हम इक्वेशन वन को थ्री से मल्टीप्लाई कर लेंगे और इक्वेशन टू को पाँच से मल्टीप्लाई कर लेंगे, यानी हमारे पास बन जाएगा 15 एंड 9 और 15 एंड 25। ठीक है, अब हमारे पास जो क्वेश्चन है वो क्लियर हो रहा है। जो जस्ता है वो दोनों रेशियोज में सेम रहने वाला है, जो चेंज होगा वो होगा तांबा। सो प्रश्न को आगे सॉल्व करने से पहले 200 ग्राम में से जो जस्ता और तांबा है उसको हम निकाल लेते हैं, कितना कितना उनका अमाउंट है। तो 200 ग्राम मिश्र धातु में जस्ता है वो कितना हो जाएगा, वो हो जाएगा पाँच बटा पाँच जमा तीन यानी आठ गुना दो सौ। ठीक है, यहाँ से हम सिंपल बोल सकते हैं 125 ग्राम। ठीक है, तो 200 ग्राम की मिश्र धातु में जो जस्ता है वो 125 ग्राम हो जाएगा और वैसे ही 200 ग्राम मिश्र धातु में जो तांबा है वो कितना हो जाएगा, तो वो हो जाएगा 75 ग्राम। तो देखिए इन दोनों के वेटेज निकालने का एक ही मोटिव है, जो जस्ता है वो दोनों रेशियोज में सेम रहने वाला है यानी 125 ग्राम। अब यही वैल्यू हम क्या करेंगे, हम जो 15 रेशियो 25 है इसमें हम पुट करने वाले हैं। तो यहाँ से हम अगर हम जो जस्ता है उसकी बात करें तो वो कितना हो जाएगा, तो वो हो जाएगा पंद्रह अपॉन पंद्रह जमा पच्चीस यानी चालीस गुना एक्स। अब देखिए जो नया जो वेट है वो हमें नहीं पता है, जो नया तांबे की जो क्वांटिटी है वो कितने हम मिलाने वाले हैं। हम टोटल मान लेंगे जो वेट है वो एक्स बन रहा है। ठीक है, 200 ग्राम में कुछ और ऐड हो रहा है तो हम उसको टोटल को हम एक्स मान लेंगे, लेकिन हमारे पास जो वैल्यू है, ठीक है, वो कितनी रहने वाली है, वो 125 ग्राम ही रहने वाली है, क्योंकि हम जो जस्ता है उसको थोड़ा चेंज करने वाले हैं। यानी यहाँ से हम क्या करेंगे, सिंपली अब हम x की वैल्यू निकाल देंगे और यहाँ से x की वैल्यू हो जाएगी थाउजेंड अपॉन थ्री यानी थ्री थर्टी थ्री पॉइंट थ्री। अब देखिए जो x है वो है कुल जस्ता और तांबा का वेटेज। ठीक है, अगर हम यहाँ से जो जस्ते का वेट है उसको निकाल दें तो इसमें कुल हमारे पास सिर्फ तांबे का अमाउंट बच जाएगा, यानी x ग्राम में हम तांबा बोल सकते हैं, वो कितना रह जाएगा, वो रह जाएगा three thirty three point three minus one twenty five यानी two zero eight point three. So अब हम बोल सकते हैं कि कुल x ग्राम में जो तांबा है वो 208.3 ग्राम अवेलेबल है, लेकिन अभी भी हमारा आंसर नहीं आया है क्योंकि जो 75 ग्राम जो तांबा है वो ऑलरेडी उसमें था। तो एक्स्ट्रा तांबा हमने कितना मिलाया, तो वो हो जाएगा 208.3 माइनस पचहत्तर, और यहाँ से हम सिंपल बोल सकते हैं कि 133.3 ग्राम हमने एक्स्ट्रा तांबा मिलाया, जिससे जो रेशो है वो पाँच अनुपात तीन से तीन अनुपात पाँच हो गया, और यही हमारा आंसर है। सो बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। सो क्वेश्चन नंबर फोर, पेट्रोल की लागत 4.50 रुपये और केरोसिन की लागत थ्री रुपीज़ हो तो 40 लीटर पेट्रोल में कितना केरोसिन मिलाया जाए कि नए मिश्रण की लागत 3.50 रुपये हो जाए। सो प्रश्न बहुत ही सिंपल सा है। हमारे पास दो प्रकार के लिक्विड हैं, पेट्रोल और केरोसिन। पेट्रोल की लागत 4.50 रुपये है और केरोसिन की लागत तीन रुपये है। हमसे पूछा गया है 40 लीटर पेट्रोल में कितना केरोसिन मिलाया जाए कि जो मिश्रण हमारे पास नया बनेगा उसको हम 3.50 रुपये में बेच सकें। तो प्रश्न बहुत ही सिंपल सा है।
तो हमें क्या दिया गया है, दो अमाउंट है हमारे पास 4.50 और 3। इसको हमें मिश्रित करके जो नया अमाउंट है उसमें बेचना है, वो है 3.50। अब इसको अगर हम सॉल्व करते हैं तो हमारे पास कितना आ जाएगा, हमारे पास आ जाएगा 0.50 और 1। तो यहाँ से हम सिंपली बोल सकते हैं जो रिक्वायर्ड रेशो है वो हो जाएगा 0.5 रेशो 1 और जिसको हम बोल सकते हैं 1 रेशो 2। यानी यदि हमारे पास जो पेट्रोल है उसका अगर हम 1 लीटर मिलाते हैं तो हमें केरोसिन का कितना मिलाना पड़ेगा, हमें मिलाना पड़ेगा 2 लीटर। लेकिन हमसे प्रश्न में पूछा गया है 40 लीटर पेट्रोल। तो देखिए 40 लीटर पेट्रोल में हम कितना केरोसिन मिलाएंगे, तो हम मिलाएंगे इसका डबल यानी 80 लीटर। तो ये हमारा आंसर आ गया। ये प्रश्न आप सबके लिए बहुत ही सिंपल सा है। देखिए प्रश्न में क्या बोला गया है, एक बर्तन जिसमें शुद्ध दूध है में से 20% को पानी में बदल दिया गया और यह क्रिया कुल 4 बार की गई। क्रिया के अंत में शुद्ध दूध की मात्रा क्या रह जाएगी। सो प्रश्न बहुत ही सिंपल सा है। हमारे पास शुद्ध दूध का एक बर्तन है जिसमें हम हर बार 20% दूध को पानी में बदल देते हैं और यह प्रोसेस कुल 4 बार हमने की और हमसे प्रश्न में पूछा गया है 4 बार प्रोसेस करने के बाद अंत में शुद्ध दूध की मात्रा कितनी रह जाएगी। तो प्रश्न आपके लिए है, बहुत ही सिंपल है, आप इसको कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। सो आज की वीडियो में बस इतना ही। I hope mixture के रिलेटेड जितने भी आपके डाउट्स थे वो अब क्लियर हो गए होंगे। अगर कोई आपका डाउट रहता है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दें और अपने दोस्तों में शेयर कर दें और इस तरह की इंपॉर्टेंट वीडियोस पाने के लिए आप हमारे चैनल के साथ जुड़ सकते हैं। सो video देखने के लिए धन्यवाद। मिलते हैं अगली वीडियो में।